नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और बड़ी खबर आ रही है गलवान वैली से गलवान वैली मैं भारतिय सेना की तैयारे देखकर दो किलो मीटर पीछे हट गया है चाइना जी हैं जिस जगह पे यानि की पीपी पॉइंट फॉर्टीन पे पंदर तारिक को जो हमा रही है तो उनी को देखकर अब चीन जो भी कुछ दिन पहले की इधर भवकिया दे रहा था और पीछे हटने के लिए तैयार नहीं था पर अब वो दो किलो मीटर पीछे जा चुका है यह पूरी तरीके से वह संदेश हैं जो भारतिय सेना की तरफ से बार-बार कहा जा रहा पर चाइना का नाम बेशक पीएम नरंदमोदी ने नहीं लिया पर साफ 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 संदेश वो पीएम नरंदमोदी का चाइना के लिए था और इसी का पर नाम है आज कि चाइना अब दो किलो मीटर उस पॉइंट से यानि की पीपी पॉइंट 14 से पीछे हट गया है जिहां वही पीपी पॉइंट जहां पर 15 जून को चीनी सेना और हमारे भारतिय सेनिकों के बीच एक खूनी जड़प हुई थी जिसमें भारतिय हमारे 20 सेनिक वीर गती को प्राप्ट हुआ और उसके बाद काफी जादा साट से भी जादा चीनी सेनिकों को मार गिराया था जिसके बाद चीन में इतनी बुरी तरीके से उस चीज का हड़कम मचा के बेशक उनका अकबार चाहे वो ग्लोबल टाइम सो विदेश मंतराले हो या फिर वहा पर जो हमारे 20 सैनिक वीर गती को प्राप्ट हुए उसका कड़ा जटका था हा उसका तो चाइना को लगा ही किस तरीके से हमारे वीर सिपाईयों ने उनको मू तोड जवाब दिया और यहां पर बैठे हुए कॉंग्रेस यानि की कॉंग्रेस चाइना के दोस्त उनको भी एक भारती सैनिकों की जिस तरीके से तैयारी है और पीम नेंदो मोधी और रक्षा मंतिर राजना इस तरीके के बयान उन दोनों की तरफ से आ रहे हैं चीन को अब समझा चुका है कि भारत से पंगा लेना इतना जादा सस्ता नहीं है और जो उसकी विस्तारवादी की नीती है जो उसने 1962 में पूरी तरीके से पूरी कर ली जब नहरू का जमाना था 1962 में तो चाइना को ये लगा कि वो सारी जमीन को हड़प लेगा और उस टाइम पे वो कामिया भी हुआ और इस टाइम पे जब चाइना ने इस तरीके की हरकत करने की कोशिश की है तो आप सभी को पता है कि भारतिय सेना और भारतिय सरकार की तरफ से किस तरीके का तगड़ा जवाब चाइना को दिया गया है यहां पर चाइना पर भरोसा करना भी पूरी तरीके से लाजमी नहीं है क्योंकि चाइना भी आपको बता दें कि 5 जून को जो कोर कमांडर की बैटक हुई थी उसमें भी चाइना को कड़े संदेश दे दिये गए थे कि आपको यहां से अपनी सेना और जमावड़ा लगा रखा है उसे हटाने की जरूरत है क्योंकि भारत एक की भारत की सेना एक भी कदम पीचे हटने के लिए तयार नहीं है बले ही दो महीने हो चुके हैं गलवान वैली में इस हालात को बने हुए पर उसके बावजूद भी हमारी सेना वहां से टस्से मस नहीं हुई है उन्होंने आखों में आखें डाल कर और जिस तरीकी का जवाब उन्होंने देने की कोशिश किया उसे भी कड़े संदेश लिहाजे में यह हमारी सेना ने उन्हें जवाब दिया पानी ऊपर तेज गती से उपर आ रहा है तो शाद इसका एक ये भी कारण हो सकता है कि अपनी सेना को बचाने के लिए या फिर उसने कड़े संदेश में कह दिया हो कि आप पीछे हो जाओ तो इसलिए चीन पे बरोसा करना ठीक नहीं रहेगा पर उसके पाद ये भी है कि चाह को मूँतोड जवाब देने के लिए इसका और अभी मैंने आपको कुछ दिर पहले बताई था कि पीम नरिंदो मोदी ने जो तीन तारिक को दौरा किया था ले मैं वहां पर काफी सारे संदेश दिये गए थे चाइना को पीम नरिंदो मोदी की तरफ से एक में पीम नरिंद भारत का दौरा करने आए थे तो यहां पर किस तरीके से पीम नरिंदो मोदी उन से पेश आयते पूदेश की जंतान उन्हें प्यार दिया था पीम नरिंदो मोदी ने उनको बैठ के यहां नारियल का पानी पिलाने के लिए आपके लिए बैटे हैं अगर जरूरत पड़ी तो हम आपको उसका जवाब भी देने के लिए भी तयार हैं तो यहां पर चाइना को यह शाद चीज़ें समझा गई हैं यहां पर एक बात देखने वाली है जो हमारा दुश्मन है यानि कि चाइना जो हमारा कभी सगा दोस्त नहीं हुआ पर उसके बावजूद भी यूपी कि सेना कितनी बार अंदर आके बापस चली गई पर चीन के पर कॉंग्रिस की तरफ से कोई भी जवाब दे ही इस पर नहीं की गई और जब मीडिया इस बात को उठाया करती थी तो इनकी तरफ से कहा जाता था कि इस पर ध्यान देने की जरूद नहीं है और वही कॉंग्रिस जो उस टाइम पर ये कहती थी कि उस मुद्दे को जादा उचालने की जरूत नहीं है चीन से डरने की जरूत नहीं है और जिसने चीन को इतना जादा बढ़ावा दिया चाहे विस्तारवादी की नीती हो या फिर चीन का बिजनेस भारत में करने की बात हो किस तरीके से चाइना को चाइना की तरफ से कॉंग्रेस को फंडिंग होई चाहे वो 2005 हो चे वो या फिर 2008 में MOU का जो इन्होंने इसके साथ डील साइन की थी चाहे इस तरीके कि तमाम ऐसी चीज़ा है जो चाइना के और कॉंग्रेस के आपसी संबंदों को दर्शाती है तो ऐ चलवान वैली में इन तनावों को पैदा हुए और वहाँ पर लगाता है हर दूसरे दिन ऐसा लगता है कि कहीं आज युतना हो जाए आज जड़ अपना हो जाए यहां पर पूरे देश की नजरें बॉर्डर पर बनी हुई है कि हमारी सेना किस तरीके से चाइना के सैनिकों और चाइना को मुद और जवाब दे रहे हैं तो वहीं पर उसका जटका लगता दिखता है कॉंग्रेस को कॉंग्रेस का चाहिए सोनिया गांधी हो प्रेंगा वाडरा हो या फिर पीच दंबरम जैसे नेता हो जो खुद जेल में से निकलकर अभी जादा दिन नहीं हुए है पर उसके बावजूद भी उन्हें अगर राजनीती करनी है तो हमारे सैनिकों पर करनी है हमारे सेना उपर करनी है आपको पताते हैं कि जब से चीन को लेकर ये तनाप पैदा हुआ है उसको लेकर कॉंग्रेस हमेशा अभी पीच दंबरम की तरफ से बयान दिया गया था और सवाल जबाव इनकी तरफ से चाइना से क्यों नहीं किया गया है ये लोग सरकार को कटगरे में खड़ा करने के लिए अपनी नाकामियों को नहीं देखते कि किस तरीके के इनकी नाकामियों के वज़े से आज ये हो रहा है और जिस जमीन को हमारी सरकार बचा रही है और जि तो इस बात पर यह भी है किस तरीके से बहरोसा कर लिए जाए जिस कांग्रेस के राज में ही इन सारी चीजों की शुरुआत हुई है तो बात करते हैं हम कुछ दिन पहले ही जादा दिन पीछे नहीं जाएंगे बस अभी एक हफते पहले की बात है जब भारत सरकार की तरफ से एक बड़ा का एक्शन उठाया गया किस तरीके से भारत सरकार 59 अप्स को बैन कर दिया था तो उससे भी कितनी जादा किरकिरी हुई क वेसे की विए जानि आता और तमाम तरीके की बात इनकी द्रफ से उठाया जाती है् या फिर भारत वे पाइशक को या फिर की चाईना के सामान के पहिशकार को को लेकर कोई बात हो पर कॉंग्रिस को अगर कभी वी राजनीती करनी होती है तो वो चाइना से कुछ नहीं पूछती है भी पीचे दंबर हम का बयान था वो यह कहते हैं कि अगर चाइना के सामानों का भाहिशकार हम करते हैं तो चाइना को जादा नुकसान नहीं होगा तो आप देख वीडियो बनाकर डालते हैं कभी ट्वीट करते हैं या फिर किसी भी कोई भी मुख्य अकबार लेकर उसके तेर रुपे पीम निरंदुमोदी को कटगरे पर खड़ा करने की कोशिश करते हैं तो आपको पता हिए कि भारती जंदा पाटी यानिकि बीजेपी के राष्टी अ चाहिए कि जिनेना और सेना के बारे में कुछ नहीं बता जिन्होंने तैयारियों को लेकर जबी संसत की या फिर कोई भी मीटिंग सेना से रिलेटर होती है तो वहां पर राहुल गांदी नहीं पहुचते और जब बात आ जाती है कि पीम निरंदुमोदी को किस तरीके से हो गया है कि यह नहीरू का भारत नहीं है बलकि यह नया भारत है और 2020 का भारत है जिसमें पीम निरंदुमोदी का राज है और पीम निरंदुमोदी साफ कह चुके हैं कि नहीं तो हम किसी को आखें दिखाते हैं और नहीं तो हम किसी के सामने आखें चुकाते हैं चाहें पी प्रूपिये की सरकार नहीं है कि बॉर्डर पर कुछ भी हो जाएगा और सरकार की तरफ से कोई इंट्रक्शन मिलेंगे उसके बाद ही सेना को एक्षन लेगी अब सेना के हाथ पूरी तरीके से खुले हुए हैं अगर चाइना के सैनिक कुछ भी गड़बर करने की कोशिश करत तो आते हैं कि जो चाइना हर तरीके से घिरा हुए करोना वारिस हो और इसका बहिशकार करने के लिए भी अब भार एपने पर देशा होगी शुरुबर करें आपके एपने नीथी पर चायम इन पर यहां पने अर्थवेस्ता को असूधी तो यहां पर भी एक कड़ी जोट पीम नेंद मोदी ने देही दी है और जो उनसर टैप को लेकर मैंने बात आपको बताई थी उसमें भी 6 बिलियन डॉलर का जो नुकसान चाइना को हुआ है ये शुरुआत है चाइना को उसकी आउकाद बताने की कि आने वाले टाइन में चा पीनने की चम्ता रखता है